बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। Hope all of you are fine. Now we are gonna start our next lecture of general science for class 8 and 9th. ठीक है, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था ब्लड सेल्स के बारे में और ब्लड ग्रुप के बारे में कि ब्लड ग्रुप किस पे डिपेंड कर रहा होता है। अब आज हम पढ़ेंगे क्रोमोसोम्स, डीएनए एंड जीन्स। ठीक है, इन तीनों चीज़ों के बारे में देखेंगे, क्रोमोसोम्स, डीएनए एंड जीन्स। ठीक है, it's not that much difficult, आसान है, थोड़ा सा गौर करके पढ़ने की ज़रूरत है और जस्ट बेसिक इन्फॉर्मेशन है। ठीक है, इतना डिटेल नहीं है। Every cell has a nucleus in the centre which is the most vital organ of a cell. ठीक है, ये आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, छोटी क्लासेस में जब आपने स्ट्रक्चर ऑफ सेल पढ़ा होगा तो हर सेल जो होता है, छोटे से छोटा सेल हमारे जिस्म में जितने भी सेल हैं, हर सेल में एक न्यूक्लियस होता है। ठीक है, सेंटर में, जो कि सबसे अहम ऑर्गन होता है सेल का, यानी सेल की पूरी फंक्शनिंग उस न्यूक्लियस पे डिपेंड कर रही होती है और उस न्यूक्लियस की वजह से ही पूरी बॉडी के ऊपर जो भी असर आते हैं वो उस वर्किंग में ही नज़र आते हैं हमें। It contains special thread like structure called chromosome. अब सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं। ठीक है, और क्रोमोसोम्स देखने में कैसे होते हैं? थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। ठीक है, अगर माइक्रोस्कोप से देखा जाए, माइक्रोस्कोप से भी ज़्यादा वास्ट इंस्ट्रूमेंट यूज़ होते हैं इसको देखने के लिए, वो क्या है, उसका स्ट्रक्चर जब देखा गया तो कैसा है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है। That are present in the form of a network. ठीक है, यानी न्यूक्लियस के अंदर ये बिल्कुल एक जाले की तरह, एक जाल की तरह मौजूद होते हैं। Before the start of cell division, यानी इससे पहले कि जब सेल की डिवीजन होती है जो कि माइटोसिस या मियोसिस के थ्रू हो रही होती है, वो आप दूसरी फर्दर शायद स्टडी करें नेक्स्ट क्लासेस में। ठीक है, तो क्रोमोसोम्स जब न्यूक्लियस के अंदर मौजूद होते हैं तो एक बिल्कुल जाल की तरह उसमें मौजूद होते हैं। तो सेल डिवीजन से पहले पहले कॉल्ड क्रोमेटिन नेटवर्क, और ये जो नेटवर्क है इसको हम फिर क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन नेटवर्क। ठीक है, जो न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स मौजूद हैं। यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा पिक्चर में दिखाने की कोशिश की है, लेकिन इतना क्लियर नहीं है। ठीक है, ये आपको क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर दिखाया उन्होंने कि एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये जो सेंट्रोमी सेंट्रोमियर बोलते हैं इसको, ये जिसका होते हैं दोनों क्रोमोसोम के थ्रेड्स जो होते हैं। ठीक है, अब आपको बताएंगे कि क्रोमोसोम होते क्या हैं। पहले आपने आपको बताया क्रोमोसोम लोकेट कहाँ करते हैं, सेल के न्यूक्लियस में। Chromosome can be observed as independent structure at the time of cell division. ठीक है, यानी जब सेल डिवाइड कर रहे होते हैं तो हम उनको ईजिली ऑब्जर्व कर सकते हैं, उनके पूरे स्ट्रक्चर को। Each chromosome is made of DNA and proteins. ठीक है, अब क्रोमोसोम किसके बने होते हैं, डीएनए और प्रोटीन के। ठीक है, डीएनए और प्रोटीन के। डीएनए क्या है, डीएनए है deoxy deoxyribonucleic acid, deoxyribo nucleic acid, D for deoxyribo, N for nucleic, A for acid. ठीक है, ये डीएनए के एब्रीविएशन आपको दी गई है।
DNA is the form of a double stranded helix and is the heredity material of the organism. ये आपका यहाँ पर स्ट्रक्चर बना हुआ है। डबल स्ट्रैंडेड यानी जिस तरह दो तारें कह लें कि वो आपस में गुत्थम इस तरह इस तरह बाकायदा एक प्रॉपर निज़ाम के थ्रू आपस में पैचअप किया हुआ है इन्होंने, ठीक है। और ये क्या होता है, ये हेरिडिटी मटेरियल होता है सारा, यानी कि ये नस्ल से नस्ल दर नस्ल ये चल रहा होता है, ठीक है। The DNA has a particular areas that act as genes. तो डीएनए के ऊपर जो हैं वो जो एरियाज़ होते हैं उनमें उनकी अपनी एक फंक्शनिंग होती है, उस उन एरियाज़ को उन एरियाज़ पे जो है जीन्स मौजूद होती हैं, जैसे कि इन्होंने दिखाने की कोशिश की है आपको थोड़ी सी, ठीक है। जीन्स होती हैं, gene therefore the basic unit of inheritance, ठीक है। इसकी वजह से हम क्या कहते हैं कि जीन जो है वो सबसे बुनियादी चीज़ है इनहेरिटेंस यानी विरासत का, कि जो हमें पेरेंट्स से मिल रही होती हैं। These genes control various traits of body, ठीक है, यानी जिस्म के बहुत सी खसूसियात को यही कंट्रोल कर रही होती हैं, जैसे आई कलर क्या होना चाहिए, स्किन कलर क्या होना चाहिए, ब्लड ग्रुप क्या होना चाहिए, ये सब चीज़ें और भी बहुत सारी चीज़ें जीन्स ही कंट्रोल कर रही होती हैं। It also control the complete development of the organism and all of its vital activities, ठीक है। न सिर्फ ये ट्रेट्स मतलब ये जो आई कलर या स्किन कलर कंट्रोल कर रही होती हैं, बल्कि तमाम की तमाम डेवलपमेंट जो है वो इन्हीं जीन्स के ऊपर मौजूद होती है कि किस तरह बॉडी ने ग्रो करना है और भी बाकी तमाम activities. The number of chromosome in an individual of a species is always constant, ठीक है, यानी किसी भी एक स्पीशी में यानी नस्ल में, जैसे चाहे वो इंसान है, जानवर है, जानवरों में भी मुख्तलिफ नस्लें हैं, उनके अंदर जो क्रोमोसोम की तादाद होती है, ठीक है, वो हमेशा सेम रहती है। And therefore the number of genes is, जिसकी वजह से जीन्स की तादाद भी सेम रहती है, ठीक है। तो हमने इसमें क्या देखा कि सबसे पहले जो है क्रोमोसोम, क्रोमोसोम देखा, क्रोमोसोम कहाँ है, न्यूक्लियस में है, ठीक है। अब क्रोमोसोम किससे बना हुआ है, डीएनए से और प्रोटीन से, ठीक है। और डीएनए के ऊपर क्या है, जीन्स हैं, जो कि बेसिक यूनिट है इनहेरिटेंस का, जो कि हर चीज़ को कंट्रोल कर रही होती हैं, डेवलपमेंट को, ट्रेट्स को, ईच एंड एवरीथिंग। अब उसने क्या बताया कि क्रोमोसोम की तादाद हर स्पीशी में सेम होती है। स्पीशीज़ इन्होंने यहाँ पर कुछ दी हुई हैं आपको, एक उसने दी हुई है ड्रोसो Drosophila, man, monkey, cat, earthworm, onion, pea, wheat, यानी डिफरेंट स्पीशीज़ दी हैं और डिफरेंट डिफरेंट उसमें उसने नंबर ऑफ क्रोमोसोम दिए हैं, ठीक है। ड्रोसोफे ड्रोसोफिला में आठ क्रोमोसोम होते हैं और क्रोमोसोम हमेशा जो है वो पेयर्स की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो अगर आठ हैं तो पेयर कितने बन गए, चार। इसी तरह सब में उसने क्रोमोसोम्स की तादाद दी हुई है, क्योंकि क्रोमोसोम कांस्टेंट होते हैं तो क्रोमोसोम के ऊपर जो जीन्स हैं वो भी कांस्टेंट हो जाएंगी, ठीक है।
A change in the number of chromosome और the composition of DNA called mutation. ठीक है, यानी अगर कहीं पर हमें नज़र आता है कि क्रोमोसोम, जैसे मंकीज़ की नस्ल में अगर हम देखें कि क्रोमोसोम की तादाद चेंज हो गई है और जिसकी वजह से डीएनए या डीएनए की कंपोजिशन में कोई फ़र्क आया है, तो उसको हम म्यूटेशन बोलते हैं। The mutation may lead to a fatal results. तो अगर म्यूटेशन हो जाती है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम चेंज हो जाते हैं, डीएनए में कोई तब्दीली आ जाती है, तो उसकी वजह से ख़तरनाक नतीजे भी पैदा हो सकते हैं। Many human diseases are the result of abnormalities of chromosomes and genes. ठीक है, यानी बहुत सारे कहते हैं ऐसे डिजीज़ हैं जो जीन्स की चेंजेस की वजह से आते हैं कि जहाँ पर क्रोमोसोम्स और जीन्स तब्दील हो गए, तादाद में फ़र्क हो गई उनके, तो उससे क्या होता है कि एबनॉर्मेलिटीज़ और बीमारियाँ बन जाती हैं। Such diseases are called inherited inherited diseases, for example haemophilia and colour blindness. ये वो डिजीज़ हैं जो कि हम कहते हैं कि ये इनहेरिटेड हैं, यानी उन्हें पिछली नस्ल से ही मिली है, वहीं पर जीन्स में डिस्टर्बेंस थी तो वही डिस्टर्बेंस आगे भी ट्रांसफ़र हुई है। आगे क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग देख लेते हैं। नाम से पता चल रहा है जेनेटिक और इंजीनियरिंग, यानी जीन्स के इंजीनियरिंग, कि जीन्स का तबादला या जीन्स के ऊपर जो कार्रवाई की जाती है, मुख्तलिफ उनको अदल बदल किया जाता है या उनमें कोई चेंजेस लाई जाती हैं, उनको बोलते हैं genetic engineering. Branch of biology that deals with the study of genes and inheritance called genetics. ठीक है, यानी बायोलॉजी की वो ब्रांच जिसमें हम जीन्स को पढ़ते हैं, ठीक है, और देखते हैं कि इनहेरिटेंस में क्या चीज़ें थीं, यानी इनहेरिटेड में जीन्स कौन सी थी, या जीन्स के स्ट्रक्चर के बारे में, या जीन्स की प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखना, या इनहेरिटेंस को पढ़ना कि इनहेरिटेंस कैसे डील कर रही होती है, कैसे बिहेव कर रही होती है नस्ल दर नस्ल, तो उसको बोलते हैं genetics. Genetics had made great advance in several fields of human interest. ठीक है, यानी जिस जेनेटिक की वजह से, यानी जब हमें जीन्स के बारे में पता चल गया कि जीन्स कैसे बिहेव करती हैं या जो कैसे इनहेरिटेंस में क्या ताल्लुक हो रहा होता है जीन्स का, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा तरक्की हुई। ठीक है, किस तरह की तरक्की हुई, एग्रीकल्चर में भी और मेडिसिन में भी। किस तरह हुई, it is believed that twenty first century will be the century of biotechnology. यानी बायोटेक्नोलॉजी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को बायोटेक्नोलॉजी की सेंचुरी कहा जाता है कि जहाँ पर टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा होगी बायो की फील्ड में। ठीक है, the most important fields are genetic engineering and biotechnology. आपको बता रहा है कि बहुत ज़्यादा अहम है। किस तरह अहम है, it is the manipulation of genes in which the undesirable genes and are removed and certain desirable genes are introduce. अब इसमें क्या किया जाता है ये आपको बता रहा है। जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या किया जाता है कि बहुत सारी ऐसी जीन्स जो अनडिज़ायरेबल हैं, यानी जो हमें नहीं चाहिए, उनको निकाल दिया जाता है, और डिज़ायरेबल जीन्स यानी जो जीन्स हमें चाहिए, यानी जो ट्रेट्स, जो खसूसियात, जो डेवलपमेंट हम देखना चाहते हैं, वो वाली जीन्स इंट्रोड्यूस करा दी जाती हैं, वो डाल दी जाती हैं और जो नहीं चाहिए वो निकाल दी जाती हैं। With the help of this method With the help of this method desired characteristic can be introduce in crops and livestock. इसकी मदद से क्या हुआ कि अपनी मर्ज़ी की खसूसियात, अपनी मर्ज़ी की कैरेक्टरिस्टिक हम क्रॉप्स यानी फ़सलों में भी डाल सके और लाइव स्टॉक यानी जो जानदार हमारे पास होते हैं उनमें भी हम पैदा कर सके। आगे लास्ट हम पढ़ लेते हैं एग्रीकल्चर में कैसे जेनेटिक इंजीनियरिंग ने काम किया। With the help of genetic engineering such varieties such varieties of crops are being produce that give better yield and are resistant to diseases. Similarly the livestock gives more milk and flesh. ठीक है, यानी इसके एग्जांपल इस तरह हैं जैसे फार्मी चिकन होती है, जैसे हम कहते हैं कि ये फार्मी चिकन है, वो जल्दी ग्रो कर जाती है और अच्छा अच्छा हेल्दी ग्रो की होती है, उसमें बहुत ज़्यादा गोश्त होता है हमारे पास। या फार्मी काउज़ होती हैं, इनमें क्या होता है, इनके अंदर ऐसी जीन्स डाली जाती हैं जिनकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा वो दूध दे पाती हैं। इसी तरह एग्रीकल्चर में भी किया जाता है, जैसे आप देखते हैं बहुत फ्रेश फ्रूट्स बाज़ औक़ात हम देखते हैं तो उनमें जेनेटिक इंजीनियरिंग का ही काम किया जाता है कि उनका कलर, उनका टेस्ट, उनका सब चीज़ें जो हैं वो उनकी जीन्स को कंट्रोल किया जाता है। जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा कि अनियन में कितने क्रोमोसोम हैं, पीस में कितने हैं, कैट, ये सब चीज़ें, तो क्योंकि इनके ऊपर स्टडी की गई, इनकी जीन्स को पहचाना गया, तो उनकी जीन्स में कहाँ पर ज़रूरत थी वो जीन्स इंट्रोड्यूस करा दी जाती हैं और उसकी वजह से ग्रो अच्छा कर जाते हैं वो, चाहे वो क्रॉप्स हों चाहे वो इस तरह के एनिमल्स हों जो कि हमारे खाने पीने में इस्तेमाल हो रहे होते हैं। तो ये सारा जेनेटिक इंजीनियरिंग से ये काम किया जाता है कि जीन्स के ऊपर काम करके अपनी मर्ज़ी की ट्रेट्स, अपनी मर्ज़ी की कैरेक्टरिस्टिक हासिल की जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे कि किस तरह एग्रीकल्चर में कहाँ कहाँ पर ये जेनेटिक इंजीनियरिंग काम कर रही होती है या इस वजह क्या क्या चीज़ें इससे हेल्प हेल्प आउट हो रही होती है जीन्स की तब्दीली की वजह से। अब इस टॉपिक में से थोड़े से क्वेश्चन आप लोग देख लें पहले। ये क्वेश्चन है हमारे पास, नंबर वन है डिफाइन क्रोमोसोम, ये आपको बिल्कुल स्टार्ट में मिल जाएगा। ये क्रोमोसोम होता क्या है, वो आपने सिर्फ उसका लिखना है कि थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, न्यूक्लियस में मौजूद होता है। ठीक है, what is the composition of chromosome, यानी क्रोमोसोम किससे मिलके बना है, डीएनए से और डीएनए में डीएनए और प्रोटीन से। ठीक है, what is mutation, mutation क्या होती है, यानी जब नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स चेंज हो जाते हैं या डीएनए की कंपोजिशन में कोई फ़र्क आ जाता है तो उसे हम म्यूटेशन कहते हैं। इसकी डेफिनेशन भी आपको इसमें मिल जाएगी टॉपिक में जो हमने आज पढ़ा। डिफाइन जेनेटिक्स, जेनेटिक्स की डेफिनेशन भी बिल्कुल सामने लिखी हुई है जेनेटिक इंजीनियरिंग के टॉपिक में। और the last is what is genetic engineering, इसको बाकायदा तौर पर डिफाइन किया गया है, लेकिन आपको इस तरह बोल्ड फॉर्म में कहीं नहीं नज़र आएगा। जेनेटिक इंजीनियरिंग के टॉपिक में ही सेकंड पैराग्राफ में आपको मिल जाएगा। जैसे ये देखें अगर आप, ये लिखा हुआ है, it is the manipulation of genes in which the undesirable genes are removed and certain desirable genes are introduced. ठीक है, ये इसका आंसर होगा क्वेश्चन फाइव का। Hope so you get the topic. Now I will meet in the next lecture. Stay home, stay safe. अल्लाह हाफिज़।